अब यार बहुत ऊपर आ चुके हैं। अब देखो यहाँ से पूरा बड़ौत जो टाउन है एकदम क्लियरली दिख रहा है। अब ये अबैंडन्ड है, रेलवे ट्रैक पे अभी कोई एक्टिविटी नहीं है। पुलिस को मैंने हर आधे घंटे में देखा है, वो आके इनको हटाते हैं। तो वापस बड़ौत आ गए हैं। अब हम जा रहे हैं एक पॉइंट पे, मेरे साथ हैं देवेंद्र जी, जहाँ मैं रुका था उनके ओनर। तो भैया कहाँ जा रहे हैं अभी?
अभी हम जलान जा रहे हैं।
हाँ
वो एक्चुअल में कर्नल बेटी का गेस्ट हाउस है, जिसने पूरे प्रोजेक्ट को डिज़ाइन किया हुआ है barot valley में।
अच्छा, barot valley में ना?
तो अभी हम वहाँ जा रहे हैं। दूसरा गेस्ट हाउस है जो आज की डेट में रन कर रहा है, पंजाब वाले रन करा रहे हैं उसको एक्चुअल में।
हाँ हाँ अच्छा, तो गवर्नमेंट का हो गया है, गवर्नमेंट ने अंडरटेकिंग इसका लेके।
तो अभी हम वहाँ जा रहे हैं। ये गवर्नमेंट ने अंडरटेकिंग किया हुआ है। अभी ये जो जितना प्रोजेक्टेड एरिया है वो एक्चुअल में अभी पंजाब के अंदर है।
अच्छा ओके, चलो भाई चलते हैं।
जी जी।
और ये जो नदी मैं सुबह आपको दिखा रहा था, उल नदी नाम है इसका, ओल बोलते हैं ना, ओल नदी नाम है इसका।
ये ओल नदी है, ओल नदी बोलते हैं। पेड़ है,
आपके होटल में सारा यही वाला वुड।
पाइन और देवदार लगा हुआ है।
अच्छा, इस तरह के पेड़ ना मनाली में जनरली देखने को मिलता है।
हाँ, मनाली में आपको देवदार मिलेगा। जब आप घटासन से लिंक रोड पे आए ना सर ऊपर, तो वहाँ पे पूरा देवदार मिलेगा आपको।
हाँ
ये वाला पेड़, ये देवदार लगा हुआ है।
हाँ अच्छा, ये वाला देवदार है।
ये हाँ, ये वाला अपने होटल में सर सर नीचे, हाँ वायर है ये। तो ये वाला पेड़ यूज़ हुआ है और ये पाइन का ये वाला पेड़ यूज़ हुआ है।
अच्छा, तो हमारे साथ दो लोग और जुड़ गए, एक आगे और एक पीछे आ रहा है। देखो गाइस, जूम करके दिखाता हूँ, ये ऊपर पावर प्लांट का काम यहाँ चल रहा है, जबकि अभी पूरा ऑपरेशन अभी हुआ नहीं ना।
अभी अभी नहीं हुआ है, अभी रन कर रहा है, ये चला हुआ है।
थोड़े टाइम पे यहाँ भी पावर प्लांट आ मतलब बड़ौत में भी अपना पावर प्लांट होगा। ये जो आगे वाली मार्केट है है बड़ौत में ही, पर वो फिर कांगड़ा में आएगा।
हाँ हाँ, आगे मार्केट है कांगड़ा में। हाँ है बरोट में, बट ये अलग डिस्ट्रिक्ट है आपका, ये डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में पड़ेगा,
अच्छा, तो वही बड़ौत जो है दो डिस्ट्रिक्ट में आता है, एक आता है मंडी में जहाँ पे हम लोग हैं, और थोड़ा सा आगे जाओगे तो वो कांगड़ा में आएगा, जबकि दोनों बड़ौत ही है।
दूसरा कांगड़ा में।
ये पहली बार सुन रहा हूँ कि कोई एक टाउन दो डिस्ट्रिक्ट में आ रहा है। अब यार बहुत ऊपर आ चुके हैं। अब देखो यहाँ से पूरा बड़ौत जो टाउन है एकदम क्लियरली दिख रहा है। अब मेरे नीचे शार्प एकदम डिसेंट है खाई की तरह। तो दो गेस्ट हाउसेज हैं बेसिकली, एक तो ये हो गया जो आप स्क्रीन पे देख रहे हो, और एक सामने जो कर्नल बेटी का गेस्ट हाउस था मेन। यहाँ पे जनरली उनके जो स्टाफ वगैरह है वो यहाँ पे रुकते होंगे। वहाँ तक जा सकते हैं ना कोई?
हाँ हाँ हाँ, कोई इशू नहीं है।
दर्जन यहाँ पे वो होते तो मैं शायद आपको दिखा देता अंदर भी।
हाँ ठीक है, कोई बात नहीं।
जो केयर टेकर है, एक तो लेडी थी, वो तो अपनी जान पहचान की थी, बट वो अभी है नहीं।
अच्छा तो भाई ये रहा बेटीज़ होम, जो फ़िलहाल अभी कोई केयर टेकर यहाँ पे है नहीं, नहीं तो अंदर जाके देखते हैं हम लोग क्या हिस्ट्री है यहाँ, क्या कब तक थे वो यहाँ पे। सो ये रहा उनका घर जहाँ रहते थे। और यहाँ से ठीक ऊपर एक छोटा सा गांव है, क्या नाम बता दें, जलान गांव है, जहाँ मेरे ख्याल से चार पांच घर है, बहुत ज़्यादा नहीं है।
जलान से जलान।
तो भैया बता रहे हैं कि जो सीमेंट है ये उसी टाइम का बना हुआ है, ये अभी का नहीं है, और जैसा था वैसे ही है। मतलब इस पर कोई भी आप बोल सकते हो ना कि टूटना फूटना या कोई भी मेंटेनेंस का काम नहीं हुआ है। तो भाई एक पॉइंट पे आए हैं यहाँ पे, बेसिकली दो डैम है। एक तो आपको ये जो दूर से दिख रहा है जहाँ हम लोग का होटल है ये उसके उस, उससे थोड़ा सा पहले, और ये एक बड़ा डैम है। और रिवर साइड कैंप है ना वो सब जो लगे हुए।
हाँ सर ये कैंप है, आपको नीचे भी कैंप ही मिलेंगे। और नीचे होटल है ना सर, ये जो दिख रहा है ये भाई साहब का है, ऑनर है, ये नीचे वाला,
हाँ हाँ अच्छा, नीचे वाला कौन सा है? ये वाला?
ये हाँ बड़ी वाली बिल्डिंग जो दिख रही है।
अच्छा बड़े वाले बिल्डिंग।
हाँ हाँ
अच्छा यहाँ तक आती है गाड़ी या फिर?
गाड़ी और नीचे लगी सर, जो नीचे ऑल्टो दिख रही है ना आपको, वहाँ लगेगी, अदर देन यहाँ ऊपर लगेगी थोड़ा सा, मतलब हार्डली दो सौ मीटर आपको
अच्छा वहाँ तक आती है, फिर वहाँ से पैदल।
वो जहाँ पे ऊपर पार्क
हम्म
चलना पड़ेगा।
हुई है ना गाड़ियाँ, वहाँ वहाँ
हम्म हम्म
यहाँ ऊपर मैं दिखाऊंगा वो चीज़ आपको।
पे।
सो जो डैम आपको मैंने दिखाया था ना, डैम के बगल में एक नहर था, देखो गाइस जूम करके दिखाता हूँ, ठीक वहाँ से पानी आ रहा है और यहाँ से सीधा वो बड़े डैम की ओर जा रहा है। और पानी, और आप ध्यान से देखो नीचे के पत्थर भी आपको जो है दिख रहे हैं, इसका मतलब सोचो कि पानी कितना ज़्यादा क्लियर है। सो आज दूसरा दिन है बरोट में और अभी हम होटल से जो है चेकआउट कर रहे हैं। आज हम जाने वाले हैं बैजनाथ। सो अभी भैया ने एक दो पॉइंट और बताए बरोट में, तो वो ऑन the way cover करते हुए फिर हम बैजनाथ की ओर जाएंगे। पहुंचने में लगभग यहाँ से डायरेक्टली बैजनाथ दो घंटे का रास्ता है। ठीक है भैया, ओके, thank you हमें होस्ट करने के लिए।
ठीक है sir, okay thank you sir.
अगली बार आएंगे तो ज़रूर रुकेंगे आपके पास ही।
बिल्कुल सर, बिल्कुल बिल्कुल, thank you sir.
ठीक है, thank you, Okay. चलो भैया अब टाइम काफ़ी ज़्यादा हो गया।
बाकी ब्लॉग कब पड़ेगा सर ये?
ये वाला आएगा, ये तीसरा चौथा एपिसोड है ना, ये आएगा अगले संडे।
संडे को आएगा।
हाँ अगले संडे या फ्राइडे को, इसमें से कोई एक दिन।
ओके।
ये ज़ीरो पॉइंट का रास्ता तो बहुत ही ज़्यादा पतला है, पर एक चीज़ देखो, रिवर बगल में बह रही है और बड़ा ही ज़बरदस्त सीन है यार यहाँ तो। मतलब बेसिकली ये गांव के अंदर से शायद होके जा रहा है, और भाई साहब इतना पतला है साला, क्रॉस तो हो ही जाएगा।
ओके सो हम लोग अभी ज़ीरो पॉइंट पहुंच गए। यहाँ पे बेसिकली एक ब्रिटिशर्स के टाइम की एक मशीनरी रखी है और ये जो आप रेलवे ट्रैक देख रहे हो, ये ये रेलवे ट्रैक सीधा जाता है Joginder Nagar. Joginder Nagar से ट्रॉलीज आती थी एसेंशियल की, जो सीधा यहाँ तक आती थी। इस मशीनरी के थ्रू उसको जो ऑपरेट किया जाता था। तो ये अभी बंद हुए काफ़ी टाइम हो गया, उन्नीस सौ नब्बे के आसपास बंद हुआ है, जो लोकलाइट यहाँ के बता रहे हैं। और अब ये अबैंडन्ड है, रेलवे ट्रैक पे अभी कोई एक्टिविटी नहीं है। और बरोत से अब मैं निकल गया हूँ। अब हम लोग जा रहे हैं बैजनाथ। पहले बैजनाथ एक्सप्लोर करेंगे और आज बैजनाथ में रुकना है या पहलगा सॉरी पालमपुर आगे जाना है, वो वहाँ जाके डिसाइड करते हैं। ओके सो मंदिर के बाहर पहुँच गए हम लोग। पार्किंग में मैंने अपनी गाड़ी लगा दी है। अब यहाँ से मंदिर की ओर चलते हैं। बैजनाथ मंदिर जो भगवान शिव को समर्पित है, इसका निर्माण सन बारह सौ चार में बैजनाथ के ही दो कारोबारियों ने करवाया था। और ऐसा माना जाता है कि शिव जी के बारह ज्योतिर्लिंगों में से बैजनाथ मंदिर भी एक ज्योतिर्लिंग है। यह मंदिर पालमपुर से सिर्फ सोलह किलोमीटर दूर है और यहाँ से हिमालय की धौलाधार रेंज बहुत ही क्लियरली विजिबल होती है। तो वैद्यनाथ मंदिर अपने रिलीजियस रीजन जो मैंने आपको थोड़ा देर पहले बताए थे उसके लिए तो फेमस है ही। ये जगह बहुत ज़्यादा इनफेमस है कॉलेज स्टूडेंट की वजह से। जो टीनेजर्स होते हैं यहाँ पे, क्योंकि ग्राउंड बहुत बड़ा है ये, यहाँ पे इकट्ठा हो जाते हैं और पुलिस को मैंने हर आधे घंटे में देखा है वो आके इनको हटाते हैं, भगाते हैं। तो यार ये चीज़ थोड़ी सी गलत लगती है मुझे। अब वैद्यनाथ मंदिर से वापसी का समय हो गया वैद्यनाथ में, और इसके अलावा मेरे ख्याल से और कुछ है नहीं, सो वापस चलते हैं यहाँ से।